ABPS NEWS.
नमस्कार भाइयों बहनों, देवियों सज्जनों, मैं जितेंद्र चौधरी ABPS न्यूज़ के खास कार्यक्रम कानून की नजर में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के कार्यक्रम के द्वारा हम आपको जानकारी देंगे कि संविधान में हमें क्या-क्या कानूनी अधिकार प्राप्त हैं, ताकि इन संवैधानिक कानूनों का इस्तेमाल करके हम दैनिक जीवन में हो रही समस्याओं का सामना कर सकें। तो देवियों सज्जनों, कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। आज के कार्यक्रम का शीर्षक हम सभी के लिए बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आम आदमी के भावनाओं को सीधा-सीधा छूने का काम करेगा। आज के शीर्षक का नाम है पुलिस के कर्तव्य और उसकी कार्यप्रणाली। भारत एक लोकतांत्रिक देश है। इस लोकतंत्र व्यवस्था में पुलिस का स्थान हम सभी नागरिकों के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। हम रात को चैन की नींद इसलिए सो पाते हैं कि हमको पूरा विश्वास होता है कि यहाँ की पुलिस हमारी सुरक्षा में पूरी तरह से पूरी निष्ठा के साथ में लगी हुई है। लेकिन एक आम धारणा बनी हुई है, एक सामाजिक धारणा बनी हुई है कि पुलिस और आम नागरिकों के बीच जो व्यक्तिगत, जो व्यवहारिक संवाद होना चाहिए, वो संवाद कहीं देखने को नहीं मिलता। हम लोग देखते हैं कि आम नागरिक थाने में अपनी शिकायत दर्ज कराने से पहले सोचता है, उसको लगता है कि उसकी शिकायत पर कोई कार्रवाई होगी नहीं होगी, या उसके साथ कैसा व्यवहार होगा। इसी विषय की गंभीरता को समझते हुए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं संजीव कुमार जी, जो वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, कानून के विशेषज्ञ हैं। आज हम इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि इस पुलिस व्यवस्था को कैसे मजबूत किया जाए, कैसे सशक्त बनाया जाए, कैसे आम आदमी को उसका न्याय दिलवाया जाए। नमस्कार वकील साहब, ABPS न्यूज़ में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
आज के कार्यक्रम का विषय है पुलिस के कर्तव्य और उनकी कार्यप्रणाली। तो सबसे पहले वकील साहब, हम आपसे जानना चाहेंगे कि पुलिस की व्यवस्था इसलिए बनाई जाती है ताकि आम नागरिकों को समय पर न्याय मिले, उनकी सुरक्षा हो। लेकिन हाल ही के दिनों में देखा गया है कि जो संवाद, जो व्यवहारिक संवाद पुलिस का और आम नागरिकों का होना चाहिए, उसमें कहीं ना कहीं कमी देखने को मिलती है। आम नागरिक जब थाने जाता है तो उसको डर लगता है कि उसकी जो शिकायत है वो आसानी से सुनी जाएगी, नहीं सुनी जाएगी। इसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिएगा, पुलिस का कर्तव्य है कि आम आदमी को, आम नागरिक को सुरक्षा प्रदान करें, पर इस समय मौजूदा स्थिति ये है कि इस समय जो पुलिस तंत्र है वो भ्रष्ट है। वो आम आदमी जो एक शरीफ व्यक्ति है वो थाने जाने से, पुलिस के पास जाने से डरता है। क्यों? पुलिस वालों का रवैया ये है कि वो केवल उसी आदमी को प्रेफरेंस देते हैं जहाँ से उसको आमदनी होने का मतलब हो और दूसरा या राजनीतिक प्रभाव में हो, तब तो वो किसी आदमी को करते हैं। आम आदमी से वो सीधे मुंह थाने में बात नहीं करते, इसलिए आम आदमी उनके पास जाने से बचता है।
जब एक पीड़ित व्यक्ति थाने पहुँचता है और उसकी शिकायत थाने में दर्ज नहीं की जाती है तो ऐसे में उस पीड़ित व्यक्ति को क्या प्रक्रिया अपनाई जानी चाहिए?
देखो, सर्वप्रथम तो जो भी उसने प्रार्थना पत्र दिया है, इसमें एक बात और बीच में बताना चाहूँगा मैं कि कुछ जगह फर्जीकरण भी शिकायतें होती हैं, उससे आम आदमी को बचना चाहिए। कोई फर्जीकरण की शिकायत ना हो, जो जेन्युइन शिकायत है जहाँ उसको कष्ट हुआ है उसकी लिखित में तहरीर देनी चाहिए और उसकी एक छाया प्रति या कार्बन कॉपी अपने पास रखनी चाहिए। पुलिस वाले अगर उस पर एफआईआर दर्ज नहीं करते हैं तो तुरंत ही उस उसी कार्बन कॉपी की एक कॉपी और कराएँ और उस पर एक नोट लिखते हुए कि साहब असल कॉपी इस समय दे दी गई है, उसकी रजिस्ट्री कर दें। इस समय मौजूदा स्थिति में कुछ साइट भी बनाई हैं, उन पे भी एफआईआर लॉन्च कराने की व्यवस्था नई अभी की जा रही है, समझा। दूसरी चीज़, अगर इतने के बाद भी नहीं होता तो पुलिस के जो अधिकारी हैं, जैसे सीओ हैं या एसएसपी जी हैं या डीआईजी हैं, आईजी हैं, वहाँ तक कंप्लेंट करनी चाहिए। और इसके बाद भी अगर एफआईआर नहीं होती है तो फिर माननीय कोर्ट का सहारा लाना चाहिए। एक सौ छप्पन तीन सीआरपीसी के तहत ये व्यवस्था दी गई है कि अगर पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं करती है तो माननीय न्यायालय से गुहार लगा करके अपनी एफआईआर लॉन्च करा सकता
यानी कि अगर किसी पीड़ित व्यक्ति की थाने में कोई सुनवाई नहीं की जाती है वो तो वो मान्य न्यायालय में अपनी शरण लेकर और वहाँ एक सौ छप्पन ई के तहत वो मुकदमा पंजीकृत करा सकता है।
है। जी,
अच्छा वकील साहब, एक और सवाल हम आपसे करना चाहते हैं कि क्या कोई व्यक्ति जिसकी शिकायत थाने में दर्ज की जाती है तो क्या सिर्फ शिकायत के आधार पर या शक के आधार पर उसकी गिरफ्तारी की जा सकती है?
अगर उस जो जिस व्यक्ति के विरुद्ध शिकायत है उसके प्रति थाना अध्यक्ष को या थाना प्रभारी को ये ऐसा महसूस होता है कि उस व्यक्ति से लोक शांति को हानि होगी या कोई जघन्य अपराध हो सकता है, तो इन परिस्थितियों में गिरफ्तार किया जा सकता है।
यदि किसी व्यक्ति को पुलिस हिरासत में शारीरिक और मानसिक उसको शोषण किया जाता है तो ऐसी परिस्थिति में वो पीड़ित व्यक्ति कहाँ अपनी मदद की गुहार लगा सकता है?
देखो, जब भी कभी कोई व्यक्ति अरेस्ट होता है तो विधि में व्यवस्था दी गई है कि उस व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर अंदर पुलिस सक्षम न्यायालय में प्रस्तुत करेगी। उस समय उस व्यक्ति को अपना एक प्रार्थना पत्र देना चाहिए सक्षम न्यायालय में कि साहब मेरे साथ ये टॉर्चर किया गया है और मेरा डॉक्टरी मुआयना डॉक्टर का पैनल जो होता है उससे करा लिया जाए और उसके बाद उसको कोर्ट में कार्रवाई करनी चाहिए ताकि उसको न्याय मिल सके।
यदि किसी महिला के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज की जाती है तो उस महिला की गिरफ्तारी के लिए क्या कानूनी प्रक्रिया अपनाई जानी चाहिए? क्या पुरुष कांस्टेबल पुलिस उसको अरेस्ट कर सकती है?
नहीं, महिला को पुलिस मतलब जो जेंट्स पुलिस है वो अरेस्ट नहीं करेगी, उसके लिए महिला पुलिस का होना अनिवार्य है। और दूसरी चीज़ विधि में ये व्यवस्था भी दी गई है कि वो रात को गिरफ्तारी नहीं होगी उसकी, दिन में ही गिरफ्तारी होगी और महिला पुलिस के ही अभिरक्षा में वो रहेगी, ना कि जेंट्स के।
हाल ही में जनपद उन्नाव में एक विधायक जी के खिलाफ एक बड़ा मामला रेप केस का चला है। दस माह पहले विधायक जी के खिलाफ रेप का जघन्य अपराध में एक शिकायत दर्ज की गई, लेकिन दस माह तक पुलिस इसको टालती रही, कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। रेप पीड़िता के पिता को विधायक के भाइयों के द्वारा पीटा गया कि वो केस वापस ले लें। उसके बाद पुलिस ने जहाँ मदद रेप पीड़िता के पिता की करनी चाहिए, उसने उसी पर, उसी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसको जेल भेज दिया, जहाँ उसकी मृत्यु हो गई। ऐसे में आम व्यक्ति न्याय की गुहार कहाँ लगाए?
न्याय की गुहार के लिए मात्र एक न्याय का दरवाज़ा है, यहाँ मतलब जा सकता है व्यक्ति। और इस वाले जो प्रकरण में, उन्नाव वाले प्रकरण में भी माननीय उच्च न्यायालय ने सो मोटो संज्ञान लिया है, तब ये प्रकरण आया है। बाकी उससे पहली जितनी भी प्रक्रिया है वो सब भ्रष्टाचार के और राजनीतिक प्रभाव के कारण उस मैटर को दबाया गया, इसीलिए उस व्यक्ति की हत्या हुई है। उसके लिए न्यायालय ही एक ऐसा दरवाज़ा है कि जहाँ जाकर के आपको न्याय मिल सकता है।
देश को आजाद हुए सत्तर वर्ष से अधिक बीत चुके हैं। ऐसे में जो लोकतंत्र के माध्यम से जो हमको न्याय की व्यवस्था पुलिस के माध्यम से मिलनी चाहिए थी, वो आज तक नहीं बन पाई। ऐसे में आम आदमी को क्या करना चाहिए जिससे एक सभ्य समाज की स्थापना हो, जो पुलिस बल है वो और सशक्त हो, ताकि आम आदमी को समय पर उनको न्याय मिले, समय पर उनकी सुरक्षा मिले।
देखिए, इसके लिए तो जो भ्रष्ट तंत्र है उसको कंट्रोल करना पड़ेगा, क्योंकि पहले जो पुलिसिंग थी और पुलिस जो रेगुलेशन है उसमें भी साफ साफ लिखा हुआ है कि जितने भी समाज के संभ्रांत लोग हैं उनसे पुलिस मित्रता बढ़ाए, उनसे संपर्क करे, उनको सम्मान दे, लेकिन पुलिस अपने भ्रष्टाचार के आगे बिल्कुल बौनी है और वो इस प्रकार का कोई कर्तव्य नहीं करना चाहती जिससे समाज को कहीं आराम मिले या समाज को न्याय मिले, उससे वो बचना चाहती है, केवल राजनीतिक प्रभाव में या फिर अपने पैसों के चक्कर में। ये उन्होंने सीधा सीधा सा कर रखा है।
सरकार के द्वारा जितने भी केंद्र कर्मी हैं या राज्य कर्मी हैं, उनको आठ घंटे की ड्यूटी का प्रावधान है, लेकिन जो पुलिस की व्यवस्था है कहीं ना कहीं उसमें पुलिस वालों की ये शिकायत रहती है और ये है भी सच्चाई कि उनको 24-24 घंटे ड्यूटी पर रखा जाता है। इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, 24 घंटे की पुलिसिंग का जो काम है, हमने वो इस टाइप का नहीं है जितना पुलिस इस तरीके को बनाती है। ये तो बिल्कुल लॉ की चीज़ है कि भाई आठ घंटे ड्यूटी होनी चाहिए, लेकिन जिस तरीके से है बताती है पुलिस के हमको साहब चौबीस घंटे की वो है, इस तरीके का थानों में कोई वर्क ही नहीं है, समझे। पार्ट टाइम ड्यूटी होती है, पार्ट टाइम ड्यूटी के समय ये लोग जाते हैं, वरना तो पूरे दिन आराम से रहते हैं, समझे। ये केवल और केवल अपना प्रभाव जमाने के लिए या एक्स्ट्रा बेनिफिट लेने के लिए ये लोग अपने कर्तव्यों से उन्मुक्त होना चाहते हैं, समझे, उनको सुचारू रूप से नियम अनुसार नहीं करना चाहते हैं।
अच्छा वकील साहब, ABPS NEWS के माध्यम से आप राज्य सरकार को और हमारे दर्शकों को क्या सीधा संदेश देना चाहोगे जिससे इस व्यवस्था को और ज्यादा सशक्त बनाया जाए, और ज्यादा प्रभावी बनाया जाए, और ज्यादा न्यायप्रिय बनाया जाए, जिससे कि आम व्यक्ति को समय पर न्याय मिल सके?
देखिएगा, सभ्य लोगों के जो जितने भी सभ्य संभ्रांत प्रवृत्ति के लोग हैं उनको अगर सम्मान मिलेगा, अगर उनसे पुलिस तंत्र उनके संपर्क में आएगा तो ये व्यवस्था सही हो सकती है। लेकिन इस समय तो जो जितने भी संभ्रांत और सभ्य लोग हैं उनसे पुलिस दूर है, उनका केवल जो जितने भी क्रिमिनोलॉजी के लोग हैं वो उनके साथ बराबर में बैठे हुए नजर आते हैं, समझे, या फिर कोई बहुत प्रभावशाली धनवान आदमी है, जैसे इस समय सपोज करिए आपके ही ज़िले की स्थिति है, हर हर शहर के थाने के पास में जितने भी धनवान लोगों के होटल हैं उनमें थाना प्रभारियों को कमरे दे रखे हैं, वो उनके एक्स्ट्रा फैसिलिटी दे रहे हैं, तो अल्टीमेटली उनके प्रभाव में हैं, जो वो चाहेंगे वो करेंगे, तो वो, वो न्याय की वहाँ आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं। तो इस तंत्र को बदलने के लिए राज्य सरकार को भी हमारी ये ऐसे वो करना चाहिए, क्योंकि एक तंत्र इस तरीके का बन चुका है कि जो पुलिस का निम्न स्तर का जो व्यक्ति है, जो अगर कहीं गलत काम भी कर रहा है, अगर आप उच्च अधिकारी के पास भी जा कर के उसकी शिकायत करते हैं तो वो आपकी बात को नहीं सुनेंगे, वो उसने जो बता दिया वही चीज़ सही मान ली जाएगी। जबकि उसका तरीका ये भी हो सकता है कि वो उसकी से जांच हटा करके किसी दूसरे को दे दी जाए, तो शायद उसमें कुछ नए तत्व आए और ऑफिसर के दिमाग में भी नई संज्ञान में आएगी कोई चीज़ जिससे कि कोई एक्शन हो सके और समाज को न्याय मिल सके।
अच्छा वकील साहब, एक और सवाल हम आपसे करना चाहेंगे कि वर्तमान सरकार के द्वारा अपराध को रोकने के लिए पुलिस को पूरी तरह से छूट दे दी गई है, बड़ी संख्या में इनकाउंटर भी हुए हैं, लेकिन देखने में ये आ रहा है कि अपराध रुक कम नहीं हुए, अपराध लगातार लगातार जारी हैं।
देखिएगा, अपराध गवर्नमेंट का जो रोकने का सिस्टम है वो सीधा सीधा ये है कि पुलिस को उन्होंने फ्री कर दिया और एफआईआर ही लॉन्च नहीं होगी, क्योंकि उन्हें तो अपना एक ग्राफ दिखाना है कि हमारे पीरियड में या मैं थाना प्रभारी हूँ, मेरे टाइम में इस थाने में इतने अपराध कम हुए हैं। उन्हें केवल ग्राफ दिखाने के लिए एफआईआर लॉन्च नहीं होगी आपकी, समझा, और कहीं आपको न्याय नहीं मिलेगा। तो वो मोनोपोली के तहत अपनी मर्जी से एफआईआर लिखाते हैं, अपने आप बोल के एफआईआर लिखाते हैं। आप तहरीर लेकर जाएंगे, आपकी तहरीर को वो तोड़ मरोड़ेंगे, उस तरीके से एफआईआर लॉन्च नहीं होगी आपकी जो आप कराना चाहते हैं। तो इस सारी चीज़ के लिए तो ये पूरा एक तंत्र जो गलत रास्ते पे है, इसको सही रास्ते पर आना होगा ताकि समाज को न्याय मिल सके, पीड़ित को न्याय मिल सके, समझा, तभी इसको सुधार हो सकता है।
तो देखा भाइयों बहनों, ये थे हमारे साथ वरिष्ठ अधिवक्ता संजीव कुमार जी, जिन्होंने बड़ी गंभीरता के साथ, बड़ी संजीदगी के साथ हमारे सभी प्रश्नों का उत्तर दिया। इन्होंने हमें बताया कि कैसे हम संवैधानिक कानूनों का इस्तेमाल करके एक सभ्य समाज की स्थापना कर सकते हैं। एबीपीएस टीम की तरफ से हम संजीव कुमार जी का, अपने दर्शकों का धन्यवाद करना चाहेंगे। इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले कार्यक्रम में अगले विषय के साथ, अगले विशेषज्ञ के साथ फिर होगी मुलाकात। धन्यवाद।